Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे रेस्टोरेंट स्टाइल घर में matar paneer और इसको हम बेसिक से सामान से ही बनाएँगे और बहुत ही आसान तरीके से हम इसको बनाएँगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और बिल्कुल ये ढाबा जैसा बनेगा, वैसा ही टेस्ट आएगा। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए इस मज़ेदार सी matar paneer को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला काम हम करेंगे, गैस पर हम रखेंगे कढ़ाई। इसमें हम चार से पाँच चम्मच डालेंगे रिफाइंड ऑयल। आप इसमें कोई भी खाने वाला तेल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल में बनाया है इसको। फ्लेम हमने हाई पे रखा है अभी। तेल को हम अच्छा गर्म हो जाने देंगे जब तक कि तेल से धुआँ सा ना दिखने लगे। तो यहाँ पर हमारा तेल जो है काफ़ी अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है। इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है दो बड़े साइज़ का प्याज, जिसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। प्याज को हम फ्राई कर लेंगे हल्का गोल्डन होने तक। तो इस तरीके से हम हाई फ्लेम पे इसको चलाते हुए हल्का गोल्डन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर जो चेंज हो चुका है, इससे ज़्यादा हमें नहीं करना इसको फ्राई। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं तेल में से। मैंने इसको हाई फ्लेम पे ही फ्राई किया है और इस तरीके से साइड में करके रखेंगे ताकि एक्स्ट्रा जो तेल है वो निकल जाए। और एक प्लेट में हम निकाल लेंगे और इसको हम पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे प्याज को निकाल लिया है। यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। इसमें हम डालेंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। ऐसे ही मैंने इसको बड़े टुकड़ों में काट लिया है। ये है एक इंच अदरक का टुकड़ा और 10 से 15 लहसुन की कली। इन सबको हम एक साथ ही डाल देंगे। और ये मैंने दो हरी मिर्च लिया है, बीच से कट लगा करके इसको हम बाद में डालेंगे। तो यहाँ पर टमाटर और अदरक लहसुन को हम पीस करके पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर हमारा अदरक और लहसुन और टमाटर का पेस्ट बन करके रेडी है। इसी जार में हम क्या करेंगे, प्याज भी हमारा ठंडा हो चुका है, प्याज को भी हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सेम मिक्सर जार में प्याज डाल दिया है, इसका भी हम पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा प्याज का भी पेस्ट बन करके तैयार है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। यहाँ पर हमने लिया है 300 ग्राम मटर। तो ये में हमारा कच्चा मटर था, तो इसको मैंने बॉयल होने के लिए रखा है। इसको हाई फ्लेम पे 10 मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे। अगर आप फ्रोज़न मटर यूज कर रहे हैं तो उसको ऐसे ही डालें। फ्रोज़न मटर जो पहले से बॉयल रहता है। यहाँ पर हमने लिया है 500 ग्राम पनीर। इसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। इसको आप अपने पसंद के हिसाब से थोड़ा छोटा या बड़ा, बड़े साइज़ का आप कट कर सकते हैं।
और यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल जो काफ़ी ज़्यादा था तो उसको मैंने कम कर लिया है। और उसमें मैंने डाला है दो दाल, दो सूखी लाल मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता, चार छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, एक चम्मच जीरा। इन सब का कलर हम चेंज होने देंगे। गैस के फ्लेम को हमने मीडियम पे रखा है। इसके बाद मैंने इसमें डाला है प्याज का पेस्ट। तो पहले हम इसमें डाल देंगे प्याज का पेस्ट और एक मिनट के लिए प्याज को हम भून लेंगे। प्याज हमारा ऑलरेडी फ्राई है तो इसको हमें ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट और तीन से चार मिनट के लिए इसको भी हम भूनेंगे। हमने फ्लेम को मीडियम ही रखा है और इसको हम कंटिन्यू चलाएंगे ताकि मसाला हमारा जले ना। और ये मैंने जो हरी मिर्च लिया था उसको मैंने डाल दिया है इसमें। इसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच तीखी लाल मिर्च, तीन से चार चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हम डालेंगे जीरा पाउडर और ये है दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे काफ़ी अच्छा सा कलर आता है। और ये है मलाई दो चम्मच, जो घर में मलाई स्टोर करते हैं घी बनाने के लिए वही मलाई है। आप इसमें चाहे तो अलग से भी क्रीम डाल सकते हैं या फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। मलाई डालने से काफ़ी बढ़िया सा टेस्ट आता है और इसके टेस्ट को ये काफ़ी ज़्यादा बैलेंस करता है। अब हमें सारे मसाले को भूनना है काफ़ी अच्छे से। तो मसाला हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से भून चुका है। मैंने तीन से चार मिनट तक मसाला को खूब अच्छे से भून लिया था। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे मटर। तो यहाँ पर मटर डालने के बाद यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी क्रश करके। इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। अगर आपके पास है तो आप डालिए, नहीं तो आप इसको ना भी डालें। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो यहाँ पर मैं दो गिलास पानी डालूँगी। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी आप डाल लीजिए। और ग्रेवी में हम उबाल आने देंगे अब अच्छे से। तो यहाँ पर उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर। अभी तक का हमने प्रोसेस जो है मीडियम फ्लेम पे ही किया है।
तो यहाँ पर हम सारे पनीर डाल देते हैं और इसको मिक्स कर देंगे एक बार अच्छे से। अब हम इसको ढक करके लो टू मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पका लेंगे। तो अब हम इसको ढक करके छोड़ देते हैं और 10 मिनट बाद हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर हो चुका है 10 मिनट matar paneer को पकते हुए। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी हद तक ये गाढ़ा हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा matar paneer बन करके रेडी है। कितना आसान है इसको बनाना, आपने देखा ही कितने जल्दी ये बन जाता है, कितने आसान तरीके से बन जाता है। ऊपर से हम डाल देंगे हरा धनिया। और बहुत ही बढ़िया बना है हमारा matar paneer, काफ़ी टेस्टी दिख रहा है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर में, आपको काफ़ी पसंद आएगा और घर में भी सभी आपके तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। पाँच मिनट ठंडा होने के बाद आप इसको सर्व कीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको सर्व कर लिया है। इसका ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। इसको आप नान के साथ या तंदूरी रोटी के साथ खाइए या प्लेन रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, किसी के भी साथ खाइए, काफ़ी मज़ेदार लगता है। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।